Hello guys, welcome back to a new video. आज के इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे कल मार्केट में क्या होने वाला है। NIFTY BANKNIFTY की बात करेंगे। NIFTY आप लोगों को पता ही है पहले क्या हुआ था, एक हमको बहुत अच्छा ब्रेकआउट देखने के लिए मिला था और आज का पूरा दिन मार्केट इसके ऊपर सस्टेन हुआ है। अच्छा, ऑल्दो आज I think NIFTY minus seventy minus eighty points close हुआ है, but still it's a very very positive day for NIFTY. क्यों? क्योंकि we have now two consecutive days जहां पर हम लोगों को ब्रेकआउट के ऊपर डेली कैंडल पे क्लोजिंग मिल चुका है। अच्छा, हम लोगों ने यहाँ पर देखा था कि ऑलरेडी एक बहुत ही बड़ा कंसोलिडेशन था, उस कंसोलिडेशन को ही ऑलरेडी ब्रेकआउट करके और ओवरऑल पैटर्न को ब्रेकआउट करके वहां सस्टेन कर रहा है। तो यहाँ से मार्केट लाइकली जो है वो बुलिश मूव को पकड़ना चाहिए। हमारे पास I think कल का जो लेवल है वो सोलह हज़ार सात सौ का लेवल है एंड I do think कि इसके ऊपर हमको सोलह हज़ार आठ सौ चालीस, आठ सौ पचास के लेवल्स बहुत ईजिली देखने के लिए मिल सकते हैं। अच्छा, अगर हम लोगों को कोई डिप मिलता है टुवर्ड्स 450 या 440 तो I think वो जो डिप है उसके अंदर लाइकली थोड़ा सा बाइंग आना चाहिए। क्यों बाइंग आना चाहिए? क्योंकि वो इस ब्रेकआउट का रीटेस्ट होगा एंड अगर वो रीटेस्ट है तो वहां से फिर हम लोगों को मार्केट बाउंस करता हुआ बहुत ईजिली दिख सकता है। सिमिलरली अगर 16,400 टूट गया तो वापस से पिछली रेंज के अंदर चला जाएगा जहां मार्केट पहले कंसोलिडेट कर रहा था, उसके नीचे मार्केट बेरिश हो जाएगा। But I really don't think कि अभी मार्केट का बेरिश होने का टाइम है। हल्का सा जहां भी आपको डिप मिले, आपको जहां भी लगे वहां पर आप लोग इसको लॉन्ग कर सकते हो एज लॉन्ग एज मार्केट 16,400 के ऊपर है तब तक। सिमिलरली गाइस BANKNIFTY की बात करते हैं, उससे पहले मैं आप लोग को telegram के बारे में बताता हूँ। हम लोग telegram पे एब्सोल्युटली फ्री updates डालते हैं। अगर आप लोगों को ज्वाइन करना है, नीचे link is in the description, वहां पर आप लोगों को बहुत ज़्यादा हेल्प मिलेगी and it takes absolutely nothing at all to join, तो आप लोग उसको जाकर ज्वाइन कर सकते हो। BANKNIFTY की गाइस अगर हम लोग बात करें तो डेली चार्ट पे यहाँ पे it is stuck somewhere in between. अच्छा, एक तरफ अगर हम देखें तो यहाँ पर हम लोगों को एक ब्रेकआउट देखने के लिए मिला था, राइट, जो कि हम लोगों ने इनवर्स हेड एंड शोल्डर देखा था फोर आवर के टाइम फ्रेम पे। यहाँ पे एक इनवर्स हेड एंड शोल्डर देखने को मिला था। कल हम लोगों को ये thirty thirty four thousand I think thirty four thousand eight hundred पर ये रिटेस्ट देता हुआ देखने को मिल सकता है and I would definitely love to buy it. अगर मेरे को thirty four thousand eight hundred पर आए, आता हुआ दिखेगा, I would love to long it thirty four thousand eight hundred, thirty four thousand nine hundred की रेंज में, एंड वहां से हम लोग इसमें बहुत अच्छा बड़ा एक बाउंस देख सकते हैं, एक्सपेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। सिमिलरली अगर ये ऊपर की साइड में thirty six thousand one hundred को तोड़ेगा, जो कि अभी I really don't think कि वो तोड़ने के मूड में है, बट उस लेवल के ऊपर बुलिश हो जाएगा। So yes, for the timing I think कि thirty four thousand eight hundred, thirty four thousand nine hundred पहले आना चाहिए एंड then वहां से हम लोग बाउंस करते हुए मार्केट को देख सकते हैं। तो that's pretty much it from my side for Nifty and bank Nifty. आप लोगों का जो ओपिनियन आप मेरे को कमेंट सेक्शन में बता सकते हो। I really hope आप लोगों को वीडियो पसंद आया होगा। जाते आते इस वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना and I see you guys in the next video. तब तक के लिए टेक केयर, गुड बाय।